बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SP study point पर। मैं सोनू आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की ये क्लास है BSc first year second semester के लिए, जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं Zoology का टॉपिक। ऐसे छात्र छात्राएं जिनका फर्स्ट ईयर फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम हो चुका है और वो अब सेकेंड सेमेस्टर में हैं, उनके लिए ये क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी। एकदम बेसिक से शुरुआत करेंगे, फर्स्ट यूनिट से आपकी क्लास का प्रारंभ किया जाएगा। दोस्तों आपको बता दें, ये जो मैं क्लास दे रहा हूँ वो एनईपी के तहत दे रहा हूँ, यानी कि नई शिक्षा नीति जो लागू हुई है 2020 में, इसके तहत आपको क्लास मिल रही है। इसके अकॉर्डिंग सभी विश्वविद्यालय का सिलेबस सेम कर दिया गया है। आप किसी भी विश्वविद्यालय से बिलोंग करते हो, आप सब में यही पाठ्यक्रम रहेगा जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। ओके, तो अब आप, मुझे लगता है कि आप सबके मन में कोई कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा, इसलिए मैं क्लास स्टार्ट करने से पहले बेसिक बातें बता देता हूँ जो आप सबके मन में रहती है। वो इसलिए क्योंकि आप कमेंट के माध्यम से बार बार पूछते हैं कि हमें ये बताइए सर कि ये हमारी यूनिवर्सिटी के लिए है या नहीं। तो यही मैं सबसे पहले क्लियर कर देना चाहता हूँ कि आपको कोई कन्फ्यूज़न ना रहे, कोई दुविधा ना रहे। अगर आपको कोई डाउट है तो आप एनईपी चेक करिए, आपके अपने कॉलेज में या आप अपनी यूनिवर्सिटी में पता करिए कि वहाँ पर क्या अप्लाई हुआ है या नहीं, या आपने हमसे जो फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ा था, जो हमने फर्स्ट सेमेस्टर में आप लोग के लिए मॉडल पेपर तैयार किया था, जो केमिस्ट्री की क्लासेस दी थी, क्या वो है या नहीं। ठीक है, चलिए, और जो सारी चीज़ें हैं कन्फ्यूजन वो आगे दूर हो जाएंगी। दोस्तों सेकंड सेमेस्टर में जो आप लोग एनईपी के अकॉर्डिंग Zoology पढ़ रहे हैं, उसके पेपर टाइटल का जो नाम है वो है बायोकेमिस्ट्री एंड फिजियोलॉजी। ये आपके Zoology का टॉपिक है, यानी कि Zoology के पेपर टाइटल हैं। ओके, अब मुझे लगता है सारी कन्फ्यूज़न जो होती है वो यहीं से दूर हो जाती है, क्योंकि जो पेपर टाइटल है वो अलग अलग होता है। अगर आप में ओल्ड पैटर्न है तो आपका तीन पेपर रहेगा, अगर ओल्ड पैटर्न नहीं है तो केवल एक ही पेपर होता है। जैसा कि मैंने बताया है, मेरे साथ जो भी फर्स्ट सेमेस्टर से जुड़े हुए हैं, जो हमारे फोर्थ सेमेस्टर के छात्र छात्रा हैं, उन सबको बहुत ही अच्छे से पता है एनईपी के बारे में। ओके, तो मुझे आशा है कि आप लोग के जो मन में कन्फ्यूजन था वो दूर हो गया होगा। चलिए क्लास के बारे में बात करेंगे। तो आज की जो आपकी क्लास होगी वो फर्स्ट यूनिट होगी। फर्स्ट यूनिट आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Zoology में। आपकी जो फर्स्ट यूनिट है उसका नाम है structure and function of biomolecule, जैव अणुओं की संरचना एवं कार्य। ये आपका प्रथम यूनिट है। इसके अंतर्गत आपको पढ़ना पड़ेगा कार्बोहाइड्रेट। जो आपका पहला चैप्टर है दोस्तों, वो पहला टॉपिक है वो कार्बोहाइड्रेट है। पहले यूनिट और पहला जो चैप्टर है उसका नाम क्या है, structure and function of biomolecule.
यानी कि बेसिकली हमें जैव अणुओं की संरचना और उनके जो प्रमुख कार्य हैं उनके बारे में वर्णन करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। आज की क्लास स्टार्ट होगी कार्बोहाइड्रेट के सेक्शन से। आज हम कार्बोहाइड्रेट के टॉपिक को डिस्कस करेंगे कि कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, इनका क्लासिफिकेशन कैसे होगा, ठीक है, और बेसिक चीज़ें जो कार्बोहाइड्रेट के अंतर आपको अंतर्गत पढ़नी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास रहने वाली है आज की, बहुत ही बेसिक के साथ मैं लेकर के आया हूँ, बिल्कुल हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के साथ, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो हमारे यूपी बोर्ड के छात्र छात्राएँ हैं उनके लिए प्रॉब्लम्स होती थी, तो मैंने आप इस बार सोचा है कि आपको दोनों टाइप से क्लास दी जाएगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में, ताकि आप लोग को आगे कोई दिक्कत ना आए। चलिए कार्बोहाइड्रेट के टॉपिक को हम डिस्कस करते हैं। What is carbohydrate, carbohydrates क्या होते हैं? तो दोस्तों पूर्व में यह माना जाता था कि इनमें कार्बन, हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का जो अनुपात है वो एक अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में होता है, लेकिन सभी उपलब्ध कार्बोहाइड्रेट इस अनुपात में अनुरूप नहीं थे। दोस्तों ये इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि जो कार्बोहाइड्रेट है वो एक प्रकार की जटिल शर्करा है जिसमें स्टार्च, सेलुलोज आदि प्रकार के जो पदार्थ हैं वो उसमें समाहित होते हैं। प्राकृतिक रूप से जो पाए जाने वाले ऑक्सीजन यौगिक हैं या इनका एक जो प्रमुख वर्ग है वो कार्बोहाइड्रेट है। कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर के बना होता है। किससे मिलकर बना होता है कार्बोहाइड्रेट? कार्बन, हाइड्रोजन व ऑक्सीजन। और इनका अनुपात क्या रहता है? तो इसका जो अनुपात होता है दोस्तों वो एक अनुपात यानी कि एक अनुपात दो अनुपात एक होता है, जिसमें एक अनुपात कार्बन का, दो अनुपात हाइड्रोजन का और एक ऑक्सीजन का समाहित होता है, ठीक है। तो हालांकि ये एकदम से हंड्रेड परसेंट सिद्ध नहीं है, ठीक है, लेकिन ये उपलब्ध कार्बोहाइड्रेट में इसका जो अनुपात है ये सभी कार्बोहाइड्रेट में उपलब्ध नहीं हो पाया। इसीलिए क्या हुआ कि अतः इन परिभाषाओं में क्या किया गया, संशोधन कर दिया गया और आधुनिक परिभाषा के अनुसार इन्हें क्या कहा गया, ये ध्रुवक यानी कि ऑप्टिकली एक्टिव पॉलीहाइड्रोक्सी अथवा कीटोन है। जो आधुनिक परिभाषा बनाई गई उसके अनुसार ये बताया गया कि जो कार्बोहाइड्रेट हैं ये एक ध्रुवण घूर्णक हैं, ऑप्टिकली एक्टिव पॉलीहाइड्रोक्सी अथवा कीटोन है। अतः ये एक ऐसे यौगिक हैं जो जल अपघटन के उपरांत इस प्रकार की इकाइयाँ देते हैं। जब इनका जल अपघटन कराया जाएगा तो ये इस प्रकार की इकाइयाँ देंगे जिसमें ये पॉलीहाइड्रोक्सी अथवा कीटोन देंगे। ओके, और कार्बोहाइड्रेट का जो सामान्य सूत्र है वो क्या है, C X H two O Y है। क्या है, C X H two O Y है, जहां पर ये सी एक्स, एक्स और वाई का मान भिन्न भिन्न हो सकता है और सेम भी हो सकता है, भिन्न भिन्न और सेम हो सकता है, चेंज होते रहेगा, जैसे कि ग्लूकोज और फ्रक्टोज और सुक्रोज। तो अगर हम ग्लूकोज की बात करें तो ग्लूकोज का दोस्तों जो फार्मूला होता है वो होता है C six H twelve O six. अब इसको हम कार्बोहाइड्रेट के फार्मूले के अकॉर्डिंग लिखें तो किस, किस प्रकार से लिखेंगे, तो इसको दोस्तों हम लिखेंगे C six H two O six. अब ये कैसे हुआ, देखिए ये सी सिक्स हो गया, एच ट्वेल्व, तो यहाँ पर टू है, छः दूनी बारह, यानी कि ट्वेल्व एच टू हो गया, और ओ सिक्स ये आपका सिक्स, ठीक है, इस प्रकार से। लेकिन अगर यही सुक्रोज की बात करें तो यहाँ पर अब चेंज कैसे होगा, सुक्रोज का जो फार्मूला होता है दोस्तों वो होता है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह होता है। अब इसको किस प्रकार से लिखेंगे, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, सी बारह, सी को हम ऐसे लिख देंगे सी एक्स, ओके। अब बात करेंगे एच टू ओ की, एच टू ओ ऐसे हम लिख देंगे। और अब हमें कितना प्राप्त करना है, हमें प्राप्त करना है सुक्रोज, तो यहाँ पर ग्यारह कर देंगे, तो एच यानी कि ग्यारह दूना बाईस, बाईस हाइड्रोजन हो जाएगा और ग्यारह यहाँ पर ऑक्सीजन हो जाएगा, ठीक है। तो C six H twelve O eleven ये आपका क्या हो जाएगा, कार्बोहाइड्रेट। तो आपके समझ में आ गया कि जो एक्स और वाई का मान है ये भिन्न भिन्न और सेम हो सकते हैं, ठीक है। और जैसे कि ग्लूकोज, ग्लूकोज को हम C six H two O का होल सिक्स लिख सकते हैं, फ्रक्टोज को भी ऐसे ही लिखेंगे और सुक्रोज। दोस्तों ये मुख्यतः जो कार्बोहाइड्रेट है, कार्बोहाइड्रेट मुख्यतः पौधों द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं। कार्बोहाइड्रेट के मुख्य स्रोत कौन-कौन से हैं, तो इसके मुख्य स्रोत अनाज हैं, जैसे कि गेहूं, मक्का, चावल, जौ, जाई आदि, आलू, शलजम, चुकंदर, केला, अरबी, मांस आदि में कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से पाया जाता है। तो अब आपके समझ में आ गया कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं। अब हम समझते हैं कार्बोहाइड्रेट का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट। तो क्लासिफिकेशन समझेंगे कार्बोहाइड्रेट का। दोस्तों कार्बोहाइड्रेट को जल अपघटन में उनके व्यवहार के आधार पर मुख्यतः निम्नलिखित तीन वर्ग में विभाजित किया गया है। यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट को किसके जल अपघटन जल अपघटन में उनके व्यवहार के आधार पर, ठीक है, कितने रूप में वर्गीकृत किया गया है? तीन रूप में वर्गीकृत किया गया है। कौन कौन से? मोनोसैकेराइड, पॉलीसैकेराइड और ओलिगोसैकेराइड। ये जल अपघटन में उनके व्यवहार के आधार पर बांटा गया है। तो हम समझते हैं कि मोनोसैकेराइड क्या होते हैं। मोनोसैकेराइड, तो ये जो मोनोसैकेराइड है ये एक सरलतम कार्बोहाइड्रेट है। इनका छोटे छोटे अणुओं में जल अपघटन नहीं किया जा सकता है। जो मोनोसैकेराइड है उनका सरलतम कार्बो, ये एक प्रकार के बहुत ही सरलतम कार्बोहाइड्रेट हैं जिनका जल अपघटन नहीं किया जा सकता है। उदाहरण के लिए इनका जो मोनोसैकेराइड हैं उनका नाम है ट्राइओस, ग्लिसरल्डिहाइड भी इसमें शामिल है, टेट्रोस, इथ्रोस, पेंटोस, राइबोस और हेक्सोज, ग्लूकोज, फ्रक्टास और फ्रक्टोस। ठीक है, ये सब क्या हैं? मोनोसैकेराइड हैं। ओके, तो मोनोसैकेराइड क्या है? एक सरलतम कार्बोहाइड्रेट है जिनका छोटे छोटे अणुओं में जल अपघटन नहीं किया जा सकता है। उदाहरण के लिए किस कौन कौन से शामिल है इसमें? ट्राइओस हैं, ग्लिसरल्डिहाइड हैं, टेट्रोस हैं, इथ्रोस हैं, पेंटोस, राइबोस और हेक्सोज, ग्लूकोज, फ्रक्टास और फ्रक्टोज, इतने इसमें सम्मिलित होते हैं। ओके, अब हम बात करेंगे ओलिगोसैकेराइड की। तो ओलिगोसैकेराइड क्या होते हैं? ये ओलिगोसैकेराइड जो होते हैं ये जल अपघटन के फलस्वरूप मोनोसैकेराइड की मोनोसैकेराइड की दो या दो, दो या दो से दस तक इकाइयाँ देते हैं। ध्यान रखेंगे इस बात को, यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। जो ओलिगोसैकेराइड हैं ये जल अपघटन के फलस्वरूप मोनोसैकेराइड के दो से दस तक इकाइयाँ देते हैं। जैसे कि सुक्रोज, गन्ने की शक्कर जिसे कहते हैं, सबसे मीठी होती है। ये क्या होता है? गन्ने की शक्कर जिसे कहते हैं सुक्रोज को। माल्टोस, लैक्टोज, ये सभी जल अपघटन के द्वारा दो अणु मोनोसैकेराइड के देते हैं। ध्यान रखेंगे मोनोसैकेराइड के जो ओलिगोसैकेराइड हैं वो मोनोसैकेराइड के जब जल अपघटन कराया जाएगा तो ये दो अणु मोनोसैकेराइड के देते हैं ओलिगोसैकेराइड। ओके, अतः डाईसैकेराइड इन्हें कहा जाता है। ओलिगोसैकेराइड को क्या कहा जाता है? डाईसैकेराइड कहते हैं। सुक्रोज के जल अपघटन द्वारा ग्लूकोज और फ्रक्टोज की एक एक इकाई देते हैं, जबकि माल्टोज से प्राप्त दोनों इकाइयाँ केवल ग्लूकोज की होती हैं। जो माल्टोज से प्राप्त होते हैं तो दोनों इकाइयाँ केवल ग्लूकोज की होती हैं, लेकिन अगर हम सुक्रोज की बात करें तो सुक्रोज का जब जल अपघटन कराएंगे तो हमें दो चीज़ें मिलेंगी, ग्लूकोज और फ्रक्टोज। तो डाईसैकेराइड अगर पूछा जाए कि डाईसैकेराइड क्या है तो आप बताएंगे कि जब माल्टोस, लैक्टोज के सभी जल अपघटन कराए जाएंगे तो दो अणु मोनोसैकेराइड के देते हैं, अतः इन्हें डाईसैकेराइड कहा जाता है। जैसे कि अब डाईसैकेराइड कैसे कहा जाएगा, बात करेंगे सुक्रोज की, तो सुक्रोज का क्या होता है, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह होता है। जब इसका जल अपघटन कराएंगे, जल अपघटन कराएंगे किसके साथ, एच टू ओ जल अपघटन इसका कराएंगे तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, हमें प्राप्त हो जाएगा C six H twelve O six प्राप्त हो जाएगा, और यहाँ पर क्या प्राप्त हो जाएगा, C six H twelve O six प्राप्त हो जाएगा, एक फ्रक्टोज और एक ग्लूकोज के अणु। इन्हीं को क्या कहते हैं, डाईसैकेराइड कहते हैं। ओके, समझ में आ गया डाई के सैकेराइड क्या है और ओलिगोसैकेराइड क्या है। अब डिस्कस करते हैं पॉलीसैकेराइड, जो तीसरा आपका है कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, पॉलीसैकेराइड में क्या होता है कि इनके जल अपघटन के फलस्वरूप जब हम पॉलीसैकेराइड का जल अपघटन कराते हैं, जल अपघटन कराएंगे किसके साथ, पॉलीसैकेराइड प्लस एच टू ओ के साथ क्या होगा, जल अपघटन होगा। ठीक है, तो जब पॉलीसैकेराइड का जल अपघटन कराएंगे तो इसके फलस्वरूप अत्यधिक संख्या में मोनोसैकेराइड इकाइयाँ प्राप्त होती हैं। उदाहरण के लिए स्टार्च, सेलुलोज, ग्लाइकोजन, गोंद आदि, ये जल में क्या होते हैं, अविलेय हैं। जो पॉलीसैकेराइड हैं वो जल में अविलेय हैं तथा ये प्राप्त कैसे होते हैं, पॉलीसैकेराइड कैसे प्राप्त होते हैं, ये पौधों से प्राप्त किए जाते हैं। ध्यान रखेंगे पॉलीसैकेराइड जो हैं वो जल में अविलेय हैं तथा ये पौधों से प्राप्त किए जाते हैं। तो ये तो रहा कार्बोहाइड्रेट को उनके व्यवहार के आधार पर जब बांटा गया तो उनके व्यवहार के आधार पर कितने, तीन पार्ट में बांटा गया था। आप देख सकते हैं यहाँ पर, जैसा कि मैंने बताया कि कार्बोहाइड्रेट जो हैं, जब कार्बोहाइड्रेट का जल अपघटन कराया जाएगा और उनके व्यवहार के आधार पर इनको तीन भागों में बांटा गया, मोनोसैकेराइड, ओलिगोसैकेराइड और पॉलीसैकेराइड। कार्बोहाइड्रेट को अब हम कार्बोहाइड्रेट को उनके भौतिक गुणों के आधार पर बांटेंगे। अगर भौतिक गुणों के आधार पर इनको बांटेंगे तो इनको दो भाग में बांटेंगे, पहला है शर्कराएँ और दूसरा है नॉन शर्कराएँ यानी कि अशर्कराएँ। तो शुगर और नॉन शुगर। अगर इनको भौतिक गुण के आधार पर बांटा जाएगा तो कार्बोहाइड्रेट को भौतिक गुणों के आधार पर दो भाग में विभाजित किया गया है, पहला है शर्कराएँ और दूसरा है अशर्कराएँ। ओके, अब हम शर्कराएँ समझते हैं कि शर्कराएँ क्या हैं, शुगर क्या है। कार्बोहाइड्रेट जो स्वाद में मीठे होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, शर्कराएँ कहा जाता है। उदाहरण के लिए जैसे ग्लूकोज, सुक्रोज, फ्रक्टोज, लैक्टोज, दुग्ध शर्करा, ये सभी क्या हैं, एक प्रकार की शुगर हैं, इन्हीं को शुगर कहा जाता है। ओके, अब अशर्कराएँ नॉन शुगर क्या होते हैं, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट जो स्वाद में मीठे नहीं होते, ऐसे कार्बोहाइड्रेट जो स्वाद में मीठे नहीं हैं ये और एक बात, ये जल में अविलेय होंगे अतः अल्प विलेय होंगे, इन्हें क्या पॉलीसैकेराइड कहते हैं और इन्हें ही अशर्करा कहते हैं। ध्यान रखेंगे ये बात, क्योंकि पॉलीसैकेराइड और नॉन शुगर आपको एक ही डिफिनेशन से, एक ही बातों से समझना है कि ऐसे कार्बोहाइड्रेट जो स्वाद में मीठे नहीं होते हैं और ना ही ये पानी में विलेय होते हैं, यानी पानी में अल्प विलेय होते हैं, तो इनको क्या कहा जाता है? अशर्करा कहा जाता है और इन्हीं को पॉलीसैकेराइड कहा जाता है। ये प्राप्त कैसे होते हैं? ये पौधों द्वारा हमें प्राप्त होते हैं। ओके, तो शर्कराएँ क्या हैं, शुगर क्या है और नॉन शुगर क्या है, ये आपको पता चल गया। अब कार्बोहाइड्रेट को उनके अपचायक गुणों के आधार पर हम देखेंगे। कार्बोहाइड्रेट को उनके अपचायक गुणों के आधार पर निम्नलिखित दो भागों में बांटा गया है, यानी अपचायक गुणों के आधार में भी दो भागों में बांटा गया है। पहला है रेड्यूसिंग कार्बोहाइड्रेट और दूसरा है नॉन रेड्यूसिंग कार्बोहाइड्रेट, यानी अपचायी कार्बोहाइड्रेट और अपच-, अनपचायी कार्बोहाइड्रेट। तो समझते हैं कि अपचायी कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं। अपचायी कार्बोहाइड्रेट ये टालन अभिकर्मक को सिल्वर दर्पण तथा फेलिंग विलयन को लाल अवक्षेप में अपचयित कर देते हैं तथा ये सभी मोनोसैकेराइड तथा डाइसैकेराइड सुक्रोज को छोड़कर अपचायी कार्बोहाइड्रेट होते हैं। जो आपका दोस्तों यहाँ पर अपचायी कार्बोहाइड्रेट है, ये क्या होता है? ये टालन अभिकर्मक को सिल्वर दर्पण तथा फेलिंग विलयन को लाल अवक्षेप में अपचयित कर देता है। सभी जो मोनोसैकेराइड हैं और डाइसैकेराइड हैं ये अपचायी कार्बोहाइड्रेट होते हैं। केवल सुक्रोज को अगर छोड़ दिया जाए तो सुक्रोज को अगर हम छोड़ दें तो जो मोनोसैकेराइड आपका है और डाइसैकेराइड ये अपचायी कार्बोहाइड्रेट होते हैं, केवल सुक्रोज को छोड़कर। ओके, चलिए तो अब हम डिस्कस करते हैं अनपचायी कार्बोहाइड्रेट की नॉन रेड्यूसिंग कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं। तो नॉन रेड्यूसिंग कार्बोहाइड्रेट जो हैं ये टालन अभिकर्मक तथा फेलिंग विलयन को अपचयित नहीं कर पाते हैं, यानी कि ये लाल अवक्षेप नहीं देते हैं। सुक्रोज तथा दूसरे उच्च सैकेराइड अनअपचायी कार्बोहाइड्रेट कहलाते हैं। सुक्रोज तथा दूसरे सभी उच्च जो सरके सैकेराइड हैं वो अनअपचायी कार्बोहाइड्रेट देते हैं। यही आपका नॉन रेड्यूसिंग कार्बोहाइड्रेट्स हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कुछ सामान्य कार्बोहाइड्रेट यानी कि सम कॉमन कार्बोहाइड्रेट। अब कुछ कॉमन कार्बोहाइड्रेट में कौन-कौन से सम्मिलित हैं, जैसे कि अब हम डिस्कस करेंगे ग्लूकोज के बारे में कि ग्लूकोज क्या होता है, इसका फॉर्मूला क्या होगा।
फ्रक्टोज क्या है, माल्टोज क्या है, सुक्रोज क्या है, इन सब के बारे में हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कशन करेंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आ रही हो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। कमेंट के माध्यम से आप बताने का प्रयास करेंगे क्या आपको हिंदी मीडियम में सारी चीज़ें समझ में आ रही है, क्या आप इसी प्रकार क्लास चाहते हैं या आप सेम इंग्लिश में भी क्लास चाहते हैं कि आपका इंग्लिश का टॉपिक भी कवर हो सके। ठीक है, तो आप सबके कमेंट के आधार पर मैं आज ये क्लास लेकर के आया हूँ। फिलहाल आप कमेंट के माध्यम से बताने का प्रयास ज़रूर कीजिएगा। ओके, तो अब हम समझते हैं सम कॉमन कार्बोहाइड्रेट। कुछ सामान्य कार्बोहाइड्रेट जो हैं वो नीचे दिए गए हैं, चलिए उनकी चर्चा करते हैं। ओके, तो ग्लूकोज सबसे पहले हम जो डिस्कस करेंगे वो ग्लूकोज के टॉपिक को डिस्कस करेंगे। ग्लूकोज क्या होता है? ग्लूकोज जिसका सामान्य सूत्र, ग्लूकोज का जो सामान्य सूत्र है वो होता है C six H twelve O six होता है। क्या होता है? C six H twelve O six होता है। इसे डेक्सट्रोज भी कहते हैं। ये मीठे फलों, पके अंगूर और शहद में पाया जाता है। औद्योगिक स्तर पर इसे स्टार्च के जल अपघटन से प्राप्त किया जाता है। अगर इसका उपापचय यानी कि मेटाबॉलिज्म, ये मेटाबॉलिज्म के फलस्वरूप शरीर को ऊर्जा प्रदान करने वाली मुख्य शर्करा होती है। रक्त में इसकी जो सांद्रता का परास है वो 70 से 115 मिलीग्राम से लेकर के 100 मिलीग्राम तक है। ये मानव शरीर की तत्कालिक ऊर्जा उपलब्ध कराता है। दोस्तों ग्लूकोज की अगर हम बात करें तो ग्लूकोज का जो जनरल फार्मूला है वो C six H twelve O six है और इसे डेक्सट्रोज भी कहा जाता है। ये साधारणतः ये फल कहाँ पाई जाती है? मीठे फल में, पके अंगूर और शहद में पाई जाती है। अगर हम इसका स्टार्च के साथ जल अपघटन कराते हैं तो क्या पता हमें प्राप्त होता है। औद्योगिक स्तर पर स्टार्च के जल अपघटन से हमें ये प्राप्त होता है। अगर इसका उपापचय यानी मेटाबॉलिज्म, इसके मेटाबॉलिज्म के फलस्वरूप शरीर को ऊर्जा जो प्राप्त होती है, ये सबसे मुख्य शर्करा होती है जो शरीर को ऊर्जा जल्दी देती है। और रक्त में इसकी जो सांद्रता है उसका परास 70 से 115 मिलीग्राम से लेकर के 100 मिलीग्राम है। और ये मानव शरीर की तत्कालिक ऊर्जा उपलब्ध कराता है। मानव शरीर में जब भी कमी आती है तो ग्लूकोज लेते हैं और ये ग्लूकोज जो होता है ये मानव शरीर को जल्दी ऊर्जा प्राप्त प्रदान करता है। ओके, तो ग्लूकोज का सामान्य सूत्र क्या होता है इससे आप अवगत हो चुके हैं और ग्लूकोज क्या है ये भी आपको पता है। तो अब हम डिस्कस करते हैं फ्रक्टोज की। फ्रक्टोज क्या होता है?
दोस्तों फ्रक्टोज का भी सामान्य सूत्र जो है वो C six H twelve O six है, जो कि फलों की शक्कर, जिसे फलों की शक्कर कहते हैं। फ्रक्टोज को क्या कहा जाता है? इसे फलों का शक्कर कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेता है कि फलों का शक्कर किसे कहते हैं, तो फ्रक्टोज, फ्रक्टोज को फलों का शक्कर कहा जाता है। ये शहद, फल तथा उच्च फ्रक्टोज कॉर्न सिरप में भी पाई जाती है। प्राकृतिक फ्रक्टोज को लेबुलोस भी कहते हैं। जो प्राकृतिक फ्रक्टोज है उसको लेबुलोस भी कहते हैं। ये औषधियों के सिरप, टाफिया आदि बनाने में प्रयुक्त किया जाता है। फ्रक्टोज का जो यूज कहाँ है? फ्रक्टोज का यूज ज़्यादातर अब मेडिकल लाइन में किया जाता है, यानी कि इनसे विभिन्न प्रकार की औषधियाँ बनाई जाती हैं। सिरप में बनता है ये, कई प्रकार के जो सिरप हैं जो मेडिकल लाइन में हैं सिरप, उनमें इनका उपयोग किया जाता है। जो विभिन्न प्रकार की टाफियाँ बनती हैं उनमें भी फ्रक्टोज का उपयोग किया जाता है। ओके, अब हम डिस्कस करते हैं दोस्तों सुक्रोज को। सुक्रोज क्या है? तो सुक्रोज जो होता है इसे गन्ने की शुगर कहते हैं, ठीक है। इसका जो सामान्य सूत्र होता है वो सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह होता है। इसे इच्छु शर्करा या गन्ने की शर्करा भी कहते हैं। जल अपघटन के पश्चात ये सममोलर मात्रा में ग्लूकोज और फ्रक्टोज देता है। जब हम सुक्रोज का जल अपघटन कराते हैं तो हमें सममोलर मात्रा में ग्लूकोज और फ्रक्टोज प्रदान होता है। इस उत्पाद को आवृत्ति शर्करा यानी इन्वर्ट शुगर, इसे इन्वर्ट शुगर के नाम से जानते हैं। ये एक अत्यंत उत्तम परि परिरक्षक है जो अधिकांश डिब्बा बंद भोज्य पदार्थ जैसे कि जैम, जेली में उपस्थित होता है सुक्रोज। ओके, अब हम बात कर लें कि सुक्रोज का जल अपघटन कैसे कराया जाता है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। सुक्रोज, जैसे यहाँ पर मैंने बताया कि जब हम जल अपघटन के पश्चात सुक्रोज का जब जल अपघटन कराएंगे तो हमें सममोलर मात्रा में ग्लूकोज और फ्रक्टोज देता है। तो जो इसका फार्मूला होता है वो सी बारह होता है, एच बाईस और ओ इलेवन। अब प्लस यहाँ पर एच टू ओ के साथ इसका जल अपघटन कराएंगे तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, एक तो हमें ग्लूकोज प्राप्त हो जाएगा और एक फ्रक्टोज प्राप्त हो जाएगा। ओके, ग्लूकोज और फ्रक्टोज ये दोनों सममोलर मात्रा में प्राप्त होते हैं, ये इसका जल अपघटन है। ओके, अब माल्टोज को डिस्कस करते हैं। माल्टोज क्या है? माल्टोज का जो सामान्य सूत्र होता है दोस्तों वो होता है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह होता है। ये ग्लूकोज इकाइयों से बना होता है, ये दो ग्लूकोज की इकाइयों को ऐड करके बनता है। ग्लूकोज यानी कि C six H twelve O six को दो बार यानी कि इनका जब दो इकाई इनका मिलाएंगे तो ये बनेगा, यानी जल अपघटन कराएंगे जब ठीक है, इसे माल्ट शर्करा कहते हैं जो एल्कोहल के निर्माण में प्रयुक्त की जाती है। माल्टोज का अधिकतर उपयोग कहाँ पर किया जाता है? एल्कोहल के निर्माण में। एल्कोहल आर ओ आर, alcohol के निर्माण में सबसे ज़्यादा इसका प्रयुक्त किया जाता है। ओके, लैक्टोज को डिस्कस करते हैं। लैक्टोज क्या होता है? लैक्टोज को दुग्ध शर्करा के नाम से जानते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा। लैक्टोज, लैक्टोज का जो सामान्य सूत्र है वो है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह। ये लैक्टोज का सामान्य सूत्र है। लैक्टोज सभी स्तनधारियों में दूध में उपस्थित होता है। लैक्टोज होता है वो स्तनधारियों के दूध में उपस्थित होता है। ये गाय के दूध में चार से छः परसेंट पाया जाता है तथा मानव के दूध में पाँच से आठ प्रतिशत पाया जाता है। अतः ये दुग्ध शर्करा, इसे दुग्ध शर्करा कहते हैं। ये गैलेक्टोज और ग्लूकोज से निर्मित होता है। लैक्टोज किससे बनता है? गैलेक्टोज, गैलेक्टोज प्लस ग्लूकोज। जब हम क्या करेंगे, इनका निर्माण करेंगे तो कैसे करेंगे? यहाँ पर गैलेक्टोज प्लस ग्लूकोज, इनको मिला करके लैक्टोज प्राप्त होगा। ठीक है, अब गैलेक्टोज का जो फॉर्मूला है वो और ग्लूकोज, इन दोनों को आप ऐड कर देंगे, आपको लैक्टोज मिल जाएगा। ठीक है, तो इसमें जो मुख्य बातें याद रखनी है वो लैक्टोज के बारे में। लैक्टोज जो है एक प्रकार की दुग्ध शर्करा है जो सभी स्तनधारियों के दूध में उपस्थित होती है। ये गाय के दूध में लगभग चार से छः परसेंट और मानव के दूध में पाँच से आठ प्रतिशत होती है। इसे दुग्ध शर्करा भी कहते हैं और ये ग्लू गैलेक्टोज और ग्लूकोज से निर्मित होती है। ओके, अब अगला जो टॉपिक है आपका, जो अगला कार्बोहाइड्रेट है वो है स्टार्च। स्टार्च क्या होता है, समझते हैं स्टार्च के टॉपिक को। तो स्टार्च जिसका सामान्य सूत्र क्या है, C six H ten O five N है। ध्यान रखेंगे इसका जो सामान्य सूत्र है वो C six H ten O five N है। स्टार्च पौधों में मुख्य संग्राहित पॉलीसैकेराइड है। ये दस, ये दा, दाल, जड़, कंद तथा कुछ सब्जियों में पाया जाता है। जो स्टार्च है दोस्तों वो मुख्य रूप से पॉलीसैकेराइड है और ये दाल, जड़, कंद तथा कुछ सब्जियों में पाया जाता है। पाचन के समय सर्वप्रथम ये माल्टोज देता है। पाचन के समय में सर्वप्रथम ये क्या देता है? माल्टोज देता है, जो आगे अपघटित होकर के ग्लूकोज देता है। ये ग्लूकोज का बहुलक है और दो घटकों जैसे एमिलोज जल में विलेय तथा एम्पिल एमिलोपेक्टिन जो जल में अविलेय हैं वो इनसे मिलकर के बना होता है। तो स्टार्च के बारे में ध्यान रखेंगे। स्टार्च पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखने के लिए पूछा जाता है। तो ये आपकी बेसिक क्लास है जिसमें बेसिक चीज़ें मैं क्लियर करूंगा। ओके, आगे इसकी क्लास आपको और विस्तार रूप में मिलेगी, लेकिन मेरा प्रयास ये है कि पूरा सिलेबस एक बार हिंदी में समझा दिया जाए ताकि आप और अच्छे से समझ सकें। सेलुलोज, सेलुलोज क्या है? सेलुलोज का जो सामान्य सूत्र होता है दोस्तों वो होता है C six H ten O five N. ये जो है ये सेलुलोज का सामान्य सूत्र है, ठीक है। ये पौधों में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध कार्बनिक पदार्थ होता है। सेलुलोज जो है वो पौधों में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध कार्बनिक पदार्थ है। ये पौधों की कोशिकाओं की कोशिका भित्ति का प्रधान अवयव है। ध्यान रखेंगे यहाँ पर एक प्रमुख बात कि ये पौधों की जो सेलुलोज है ये पौधों की कोशिकाओं की कोशिका भित्ति का एक प्रधान अवयव है। ये ग्लूकोज से बनी सृज श्रृंखला यानी स्ट्रेट चैन युक्त पॉलीसैकेराइड है। ये क्या है? एक प्रकार का सेलुलोज पॉलीसैकेराइड है। ये चकनाचूर अवरोधी ग्लास बनाने में प्रयुक्त किया जाता है। इसका उपयोग कहाँ किया जाता है? चकनाचूर अवरोधी ग्लास बनाने में प्रयुक्त किया जाता है। ओके, अब हम बात करते हैं ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन क्या होता है? ग्लाइकोजन दोस्तों प्राणी शरीर में कार्बोहाइड्रेट ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित करते हैं। जो मनुष्य हैं या प्राणी हैं, जो जीव हैं, वो कार्बोहाइड्रेट किस प्रकार से प्राप्त होते हैं, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। जब आपका को करिकुलर का कोर्स हुआ था, को पेपर हुआ था इस बार फर्स्ट सेमेस्टर में, तो आपसे कई क्वेश्चंस पूछे गए होंगे ग्लाइकोजन के सफिक्स में कि ग्लाइकोजन यानी कि पूछा गया होगा आपसे कार्बोहाइड्रेट यानी कि प्राणी जो होते हैं या मनुष्य कार्बोहाइड्रेट को किसके रूप में संग्रहित करते हैं, तो आप बताएंगे कि मनुष्य या सभी प्राणी प्राणी शरीर में कार्बोहाइड्रेट को ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित करते हैं। क्योंकि इसकी जो संरचना होती है वो एमिप्लोपेक्टिन के समान होती है, इससे प्राणी स्टार्च, एनिमल स्टार्च भी कहते हैं। ग्लाइकोजन को क्या कहते हैं? एनिमल स्टार्च कहते हैं, प्राणी स्टार्च के नाम से जानते हैं, इसको ध्यान रखेंगे। ये यकृत, मांसपेशियां तथा मस्तिष्क में उपस्थित होता है। शरीर में जरूर, जरूरत के अनुसार एंजाइम ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में परिवर्तित कर देता है। ओके, तो ये रही ग्लाइकोजन की कहानी। इतने प्रमुख जो कार्बोहाइड्रेट है उनकी चर्चा मैंने कर दी है। अब हम बात करेंगे कार्बोहाइड्रेट के महत्व के बारे में, इम्पोर्टेंस ऑफ कार्बोहाइड्रेट, यानी कार्बोहाइड्रेट का क्या महत्व है। तो दोस्तों कार्बोहाइड्रेट जो होता है हमारे भोजन का एक प्रमुख भाग है। कार्बोहाइड्रेट हमारे भोजन का एक प्रमुख भाग है तथा ये ऑक्सीकरण की प्रक्रिया द्वारा हमारे शरीर को ऊर्जा की आपूर्ति करते हैं। ये न्यूक्लिक अम्ल भी बनाते हैं और आयुर्वेद में ऊर्जा के तत्कालिक इंस्टेंट स्रोत के रूप में शहद का प्रयोग किया जाता है। कार्बोहाइड्रेट दूसरा टॉपिक, कार्बोहाइड्रेट वनस्पतियों में स्टार्च के रूप में तथा जंतुओं में ग्लाइकोजन के रूप में संचित रहते हैं। कार्बोहाइड्रेट अगर वनस्पतियों में पूछा जाए तो वनस्पतियों में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में होता है? स्टार्च के रूप में होता है।
और अगर जंतुओं में पूछा जाए तो जंतुओं में किसके रूप में होता है, ग्लाइकोजन के रूप में। ठीक है, ये दोनों बात आपको ध्यान रखने योग्य है कि कार्बोहाइड्रेट वन पूछ लेता है क्वेश्चन कि कार्बोहाइड्रेट वनस्पतियों में किस रूप में संचित होता है, तो आप बताएंगे स्टार्च के रूप में, और अगर जंतुओं की बात हो तो ग्लाइकोजन के रूप में होती है। ठीक है, लकड़ी के रूप में सेलुलोज का उपयोग फर्नीचर बनाने में होता है। कार्बोहाइड्रेट का प्रयोग हम लकड़ी के निर्माण में भी करते हैं। लकड़ी के निर्माण में कैसे, जैसे कि सेलुलोज का उपयोग हम फर्नीचर बनाने के काम में लेते हैं। ठीक है, अगला वस्त्र, कागज, प्रलाच जिसे लैकर कहते हैं, निस्वन यानी मध्य निर्माण, औद्योगिक के लिए इसे कच्चा माल प्राप्त होता है, यानी कार्बोहाइड्रेट से हमें कच्चा माल भी प्राप्त होता है। तो पूर्ण रूप से आज हमने आपको कार्बोहाइड्रेट के पूरे टॉपिक का डिस्कस कर दिया है, यानी कि बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन, जो छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन थी कार्बोहाइड्रेट से संबंधित वो मैंने बता दिया है, जिसमें मैंने आप लोगों को कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं, इनका क्लासिफिकेशन कैसे किया जाएगा, और जो मुख्य कार्बोहाइड्रेट थे जैसे कि glucose, fructose, sucrose, maltose, starch, cellulose, glycogen, इन सब के बारे में मैंने बता दिया कि ये क्या होते हैं, इनका सामान्य सूत्र क्या होता है, और कुछ इंपॉर्टेंट जो बातें थी कार्बोहाइड्रेट के सफिक्स में वो मैंने बता दिया है। तो ये आप पूर्ण रूप से तैयार कर लीजिएगा। अगली क्लास जो होगी दोस्तों वो होगी प्रोटीन को लेकर के। अगली क्लास में लेकर के आऊँगा प्रोटीन से संबंधित, प्रोटीन क्या होती है, क्लासिफिकेशन, इनका मैकेनिज्म, इनका मेटाबॉलिज्म, ये सारी चीज़ें प्रोटीन के सफिक्स में मैं कल की क्लास में डिस्कस करूंगा। आज की ये क्लास कैसी रही कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। लास्ट में आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि ये क्लास आप लोग के लिए कैसी है। अगर आपको कोई भी दिक्कत है दोस्तों तो ध्यान रखिए, आप कमेंट के माध्यम से बताइएगा, आपके आधार पर क्लास लाने का मेरा बिल्कुल प्रयास रहेगा। ओके, और अग-, आपको अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और चैनल पर जो भी हमारे छात्र छात्राएं जुड़ चुके हैं, नए हैं, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सपोर्ट करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।